आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है सिद्धान तकनी फोतरी स्टडी ग्लोस पर आपका बहुत सभागत है दोस्तों क्राइम अफेर को सब्सक्राइब करें आज मैं बताओंगा कि किस तडीके से 13 साल के बच्चे ने अपनी बहन का रेप किया और उस शिया सुन्नी ट्राइब से एक दूसरे को मारने पर उतारू है टाइमस अफ इंडिया में छपा ही है और ऐसा क्यों है शिया सुन्नी पर मैंने कई बार लेचर लिये हैं ठीक है ना तो आप देखिएगा तो बेसिकली यहां पे पाकिस्तान एक सुन्नी नेशन है हम सबको प इसे एरान एक शिया नेशन है और एक तरीके से विवाद मुस्लिम में इसलाम इस दुनिया का सबसे मोस्ट फॉलोड रिलिजिन है और तीन सबसे बड़े रिलिजिन है तो क्या हुआ है क्यूं इतनी बरबरता दिखाई जा रही है पाकिस्तान में हम इसकी बात करेंगा और उससे पहले हम बात करेंगे हमारे शांदार कोर्स की जो की 10,000 MCQ का कोर्स है दस हजार कोशन चाहें कोई भी एक्जाम आप दे रहे हो SSC हो अभी RO ARO करी एक्जामों का रेलवे मतलब बहुत सारे एक्जाम हिंदी और अंगरेजी दोनों में ही आपको ये कोर्स मिलेगा सिर् अब आप समझें कि 50 लोग के करीब जो है एक हफ़ते के अंदर अंदर मर गए हैं अब ऐसा क्यूं हुआ है जमीन का चक्कर बाबु भाईया जमीन का चक्कर जमीन के चक्कर की वजह से पाकिस्तान का जो खाइबर पक्तूनुआ है वो अल्रेडी वोलाटाइल है हालात क्लैश ऐसे वैसे नहीं बं फेके जा रहे हैं मोटार दागे जा रहे हैं एक फुटी से हमला किया जा रहा है जिसमें 50 लोग के करीब मारे जा चुके हैं और 200 से जादा घायल है अब ये खाइबर पक्तूनुआ का एरिया है जहां पे TTP का दबदबा है तहरी के तालिवान ये बड़ा देंजरस मतलब आप ये समझें कि पाकिस्तान से तूटेंगे आज नहीं तो कल सुन्नी मदागी और शिया माली खेल ट्राइब्स बेसिकली ट्राइब्स हैं खाइबर पक्तूनुआ एक ट्राइबर फाटा के अंदर रहता था पहले ये ठीक है ना लेकिन बाद काउंसिल जो है दस साल पुराना एक बहुत पुराना मसला है एक फार्म लैंड को लेकर जमीन का ऐसा चक्कर होता है कि इनसान मार देता है एक दूसरे को जमीन का चक्कर ऐसा होता है कि भाई भाई का नहीं रहता बेटा मा का नहीं रहता हमने देखा जमीन के चकर ने बेट कि इसको कैसे solve किया जाए वहाँ पे एक आदमी ने fire open कर दिया और जैसे ही fire open किया वैसे ही शिया सुन्नी का विवाद पूरी दुनिया में चली रहा है और यहां तो शिया सुन्नी एक farm line को लेके लड़े हुए हैं तो चाहे रीजनल हो चाहे लोकल हो विवाद तो विवाद है और लड़ गए दोनों और उसके बाद मौते होई भयानक अब देखिए क्योंकि सुन्नी डॉमिनेटेट पाकिस्तान है तो जो 34 के करीब लोग है वो शिया के हैं आठ के करीब लोग जो है वो सुन्नी के हैं ठीक है ना अब जाहिर सी बात है कि आप सुन्नीयों को ज्यादा प्रिफरेंस दी जाएगी फाये जो है वो चार दिन तक 28 जुलाई और 19 जुलाई तक लड़ातार चलती रही ठीक है ना जो मकबल और तेली मंगल एरियाज है अपर अपर कुर्व में है ठीक है ना कि प्रिंस्पल उफ एक्वालिटी जस्टिस सब तो इनके बयान को तो पैसे लिए हसी मोड़ाइए ठीक है कि प्रोग्रेसिफ सोसाइटी बनाना है यह बनाना है वह बनाना है हालात इतने बुरे हैं आतंकवाद को सपोर्ट करेंगे कोई एक डॉपी पे ध्यान नहीं कुछ ठीक है क्योंकि देखिए इनको कोई जान नहीं रहे यह बहुत अमीर है बहुत पैसा इनके पास जो पाकिस्तान के लोग हैं वो बिचारे मर रहे हैं है ना उनकी आहलात खराब है और जो पॉलिटीशन्स है और आर्मी वाले बहुत पैसा है नोगों के पास कूप पैसा ची जो मसला था कि कौन बैठेगा प्रॉफिट मौम्मत के बाद कौन होगा अगला लीडर क्या प्रॉफिट की ब्लड लाइन या फिर जो काबिल है तो वहां से शिया सुन्नी का जगड़ा शुरू हुआ तो वो मैंने लेचर्स लिये हुए हैं तो अब देखिए क्योंकि यहा तरीके से TTP भी सपोर्ट इसको कर रही है डूरंड लाइन उधर साइड से भी सपोर्ट हो रहा है क्योंकि और डी पाकिस्तान अफगानिस्तान का डिस्पूटेड बाडर है और उपर से पाकिस्तान एक सुन्नी मेज़ोरिटी कंट्री है तो बेसिकली इसलिए भी शिया की से क्याजूलिटी ज्यादा हुई है क्योंकि सुन्यों का डॉमिनेटेट एरिया है यह समझ रहो अफगानिस्तान में जो 90 परसेंट पॉपलेशन है वह सुन्नी है दे फॉलो सुन्नी इसलाम तो एक तरीके से दोनों आटोमेटिक वेपन्स यूज कर रही है ग्रेनेड यू से दोन रहा है यह साब किताब को हैं तो ड्राइबल फाइटर जो है पता है कि कुछ भी हो जाए औरतों पर हमला नहीं करेंगे घरों पर हमला नहीं करेंगे बच्चों पर हमला नहीं नहीं जब बम आएगा तो वो देखके तो आएगा नहीं कौन औरत है कौन बच्चा है सभी मरेंगे जादा तर जो गाओं है खाना नहीं है यहां पे मेडिसिन नहीं है क्लैशिस की वज़े से रोड्स बंद कर दी गई है पाकिस्तान भी नया चाइना हो रहा है वहां पे ट्राइबल एडिया जो कि एक सेमी और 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 रिजन था पाद में ये 2018 में इसको मर्ज कर लिया गया है ठीक है ना कोई सेमी और नॉमस नहीं है तब ही से यहां पर बहुत जादा जार जारी है ऐसा बोला जाता है कि टीटीप ने तो कुछ गाओं में यहां पे चला में इंटिग्रेट हुआ तब इसको सब कुछ मिलने लगा जो पाकिस्तान के बाकी राज्यों को मिल रहा था वो सब मिलने लगा तो वही है कि जो माउंटेमियस रीजन है यह बलोचिस्तान वाला एरिया खाइबर पक्तूनवा वाला एरिया यह पूरा यहां पर आपको होता है आप देख रहे हैं ना कि पिछले कुछ समय में खाइबर पक्तूनवा में बहुत सारे हमले हमको देखने को मिलें पिछले दस सालों में ठीक है ना तो जो पाकिस्तान की हूम और ट्राइबल अफ्यर डिपार्टमेंट है बता रहे हैं कि अभी तक आठ मेजर वज़े से और बाकी रिसोर्स की वज़े से पॉलिटिकल रेप्रेजेंटिशन और कल्चलर आइडेंटिटी की वज़े से भी यह हुआ है तो यह चीज है तो और अरगजाई और खाइबर ट्राइब्स के बीच में तो बहुत ही भायाना कॉन्फिक हुई है और इनका की कोशिश करता है या कभी कवार फेंसिंग हटाई जाती है तो डिस्प्यूट हो जाते हैं लाइन ओनर्शिप को लेके पॉलिटिकल रेप्रेजेंटेशन को लेके 2008 से लेकर 2010 में भी यह इन ट्राइब्स के बीचे एक्सकेलेशन हुई थी और बहुत लोगों की यहाँ पे जाने गई थी तो एक तरीके से अफगान बॉर्डर में जो लैंड ओनर्शिप है ना कई बार देखिए ओनर्शिप अब कैसे डिफाइन करोगे लैंड रिकॉर्ड होने चाहिए ठीक है ना एक बार आपके पास लैंड रिकॉर्ड हैं आप दिखा दो अब यहाँ पे ऑफि चाहिना को बहुत सारे जो है वो प्रोजेक्ट दिये हुए हैं तो इसलिए और जादा दिक्कत 27,000 स्क्वाइर किलोमीटर तक के एडिया में डिस्प्यूट फैला हुआ है तो ट्राइबल लाइन डिस्प्यूट जो है वो जो यहाँ का नेचर है और कई बार तो सालों तक दसियों सालों तक तक भीता है अब प्राब्लम यह है कि ब्रिटिश ने यह जो ट्राइबल टेरिटरीज है इसको मांग किया हुआ था लेकिन मैप्स है नहीं क्या करें और रिकॉर्ड्स जो है वो काफी ज़्यादा डिमेटेबल है और उपर से रिकॉर्ड जो है वो इतना पर भी जैसे डिस्प्यूटेड लैंड जैसे मेरे पिता जी का डिस्प्यूटेड लैंड था ठीक है अब भाईया हम लोग तो क्योंकि आफजब पढ़ने वाले तो हमने का कि भाईया वो लोग उन्डे आम दूर रहेंगे हैं कोई ले जाओ लैंड ले जो करना कि हमारे प पाज बंध हैं तो क्या किया जाए तो जो फैसल करीम कुंडी है प्रोविंशल गवर्नर वो बताते हैं कि जो रियल इशू है वो सेक्टेडियन वालेंस नहीं है लेकिन यहां की सरकार है ना वो बहुत निकम्मी है वो इन लैंड डिस्प्यूट को कभी एडरेस करती ही नह चलाएगी गोलियां मरवा देगी ठीक है तो एक तरीके से जो revenue department system है यहां का बेकार है बकवास है वाहियात है और सबसे बड़ी बात जो land documentation है और जो geographical information system जिससे आप land की mapping कर सकते हो उस पे ध्यान देना चाहिए बड़ ऐसा है नहीं सरकार इन records को strictly अपने पास रखती है और य प्रियाज वजीर जो की diplomat resident है यहां के वजीरिस्तान के वो बताते हैं कि देखे ब्रिटिश era maps को आप यूज करिए ना भाई 1947 से पहले जो ब्रिटिशा ड्रॉ करके गए थे वह आप करिए land documents जो है वो यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे लोग मर रही है यहां पे एक शह है या tribal council है तो उनके थ्रू जो है इसको आप sort करवाईए सबसे बैटर यही रहेगा लेकिन वही है कि इस समय सिर्फ और सरकारी officials जो है इसको access कर सकते हैं यह दिकत है तो सरकार के action की बहुत ज़्यादा जरूरत है और tribal elders की बहुत ज़्यादा जरूरत है तारकि land reforms हा जाए यही अहला बना अगर नहीं हुआ यह तो यह अहलात आपको देखने को मिलेंगे तो यह lecture था आपको क्या लगता है मुझे comment box में जरूर बताइएगा बाकि हमारे course को आप जरूर अवेल करें 10,000 questions सारे के सारे exam आपके tip पे thank you so much